प्रभु यीशु मसीह के पवित्र नाम में आप सबों को मेरा नमस्कार। मैं Saji Bhilaiwala. प्रभु यीशु मसीह ने एक दृष्टांत सिखाया है। दृष्टांत का नाम है बीज बोने वाला। एक बोने वाला बीज बोने निकला। बोते समय कुछ बीज मार्ग के किनारे गिरा और पक्षियों ने आकर उन्हें चुग लिया। कुछ पथरीली भूमि पर गिरे, जहाँ उन्हें बहुत मिट्टी न मिली और गहरी मिट्टी न मिलने के कारण वे जल्द उगाए, पर सूरज निकलने पर वे जल गए और जड़ न पकड़ने से सूख गए। कुछ झाड़ियों में गिरे और झाड़ियों ने बढ़कर उन्हें दबा डाला, पर कुछ अच्छी भूमि पर गिरे और फल लाए, कोई सौ गुना, कोई साठ गुना, कोई तीस गुना। जो कोई राज्य का वचन सुनकर नहीं समझता, उसके मन में जो कुछ बोया गया था उसे वह दुष्ट आकर छीन ले जाता है। यह वही है जो मार्ग के किनारे बोया गया था। और जो पथरीली भूमि पर बोया गया, यह वह है जो वचन सुनकर तुरंत आनंद के साथ मान लेता है, पर अपने में जड़ न रखने के कारण वह थोड़े ही दिन का है। और जब वचन के कारण क्लेश या उपद्रव होता है तो तुरंत ठोकर खाता है। जो झाड़ियों में बोया गया, यह वह है जो वचन को सुनता है, पर संसार की चिंता और धन का धोखा वचन को दबाता है और वह फल नहीं लाता। जो अच्छी भूमि में बोया गया, यह वह है जो वचन को सुनकर समझता है और फल लाता है, कोई सौ गुना, कोई साठ गुना, कोई तीस गुना। ये दृष्टांत और उसकी व्याख्या जो यीशु मसीह ने दी, उससे हम समझ सकते हैं कि बीज परमेश्वर का वचन है और जमीन हम हैं। जब हम वचन सुनते हैं, तब जो रवैया हम अपनाते हैं उस पर निर्भर है कि वचन कैसा फल लाता है। हमने पढ़ा कि मार्ग के किनारे गिरे बीज पक्षियों ने चुग लिया। मार्ग के किनारे वाला रवैया कैसा है? रास्ते का किनारा किसी भी तरह से उपयुक्त नहीं है बीज के लिए। एक सतह जहां न पानी रुकता है, न कोई सुरक्षा है, न कोई गहराई है। वचन सुना पर ध्यान नहीं दिया। दिल तक तो बहुत दूर की बात है, दिमाग तक भी नहीं पहुंचा। समझ में कुछ नहीं आया। समझ में क्यों नहीं आया? क्योंकि हमने उसे महत्व नहीं दिया। जैसे मार्ग किनारे पड़ी चीज लावारिस होती है, किसी का नहीं होता, वैसे ही बन गया वचन। हमने उसे अपनाया नहीं, उसे महत्व नहीं दिया, उसकी कीमत नहीं समझी।
और जो पथरीली भूमि पर बोया गया, यह वह है जो वचन सुनकर तुरंत आनंद से मान लेता है। क्या है पथरीली जमीन वाला रवैया? थोड़ा पानी ठहरता है, थोड़ी मिट्टी है, थोड़ा पत्थर है, थोड़ा गहरा है, एक ढुलमुल रवैया, थोड़ा इधर थोड़ा उधर। सुना वचन बड़ा अच्छा लगा, समझ में भी आया, लेकिन शक सही है या गलत है। इसलिए कि मिट्टी कम है, जड़ उतरा नहीं गहरे तक, वचन उतरा नहीं दिल तक, दिमाग में ही चलता रहा। ऐसे में क्या होता है? हम पढ़ते हैं, जब वचन के कारण क्लेश या उपद्रव होता है तो तुरंत ठोकर खाता है। जब तेज धूप निकलती है, परीक्षाएँ आती है, लोग सवाल करते हैं, तब हिल जाते हैं, सूख जाते हैं, मुरझा जाते हैं। मार्ग में पड़ी बीज और पथरीली जमीन पर पड़ी बीज बढ़ते नहीं, फल नहीं लाते, किसी काम के नहीं होते। हम जो वचन सुनते हैं वो ऐसे न होने पाए। आज वक्त है कि हम जांच करें हमारा रवैया कैसा है परमेश्वर के वचन के प्रति। आमीन।